आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं नीलेश और इस वीडियो कोर्स में हम देख रहे हैं एक और प्रैक्टिस वीडियो जहां पर हम सीखेंगे हिंदी नामों की इंग्लिश में स्पेलिंग लिखना और पढ़ना। सबसे पहले हम देखेंगे कि हिंदी के अक्षरों के लिए इंग्लिश का हम कौन सा अक्षर लिखते हैं। हम इंग्लिश के 26 अक्षरों से ही हिंदी के बावन अक्षरों को लिखते हैं, जिसमें अक्षर और मात्राएं शामिल हैं। तो पहले ये अक्षर भी है और मात्राएं भी हैं। तो यहाँ पे अ के लिए ए, आ या आ की मात्रा के लिए ए या डबल ए लिखते हैं। ई, छोटी ई की मात्रा के लिए आई, बड़ी ई या फिर बड़ी ई की मात्रा के लिए डबल ई, उ या छोटा ऊ की मात्रा के लिए यू, बड़ा ऊ या बड़ा ऊ की मात्रा के लिए डबल ओ, ओ या ओ की मात्रा के लिए ओ, औ या औ की मात्रा के लिए ए, यू. तो यदि किसी अक्षर में ओ लिखा है तो वहाँ पे हम ओ लिखेंगे, या ओ की मात्रा लगाना हो तो वहाँ पे हम ओ लिखेंगे। क्लियर है? ये अक्षरों के लिए भी है और मात्राओं के लिए भी। तो आप वीडियो को रोक के पॉज करके इन्हें अच्छे से पढ़ सकते हैं, याद कर सकते हैं। कुछ और अम के लिए ए एन या ए एम या फिर केवल बिंदी है तो हम एन भी लिखते हैं। अ के लिए एच या एच और जो चंद्राकार बिंदी है उसके लिए एन लिखते हैं। आगे है क ख ग के लिए इंग्लिश के अक्षर। तो आपको यदि नहीं मालूम है तो आप वीडियो को पॉज करें और इनको पढ़ें और याद करें, और जिन्हें मालूम है तो उनको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो आइए हम आगे प्रैक्टिस करते हैं। वीडियो को पॉज करें और पढ़िए। पहला नाम आपके सामने है जिसका पहला अक्षर है ब। तो ब के लिए लिखते हैं हम बी, ब के लिए बी। जब अक्षर के साथ अ की ध्वनि होती है, थोड़ा लंबा उच्चारण होता है, अ का स्वर आता है, तो हम उसके लिए लिखते हैं ए, तो ए। फिर है ल, तो ल के लिए एल। फिर लिखा है रा, तो रा में र के लिए आर, आ की मात्रा के लिए ए। तो ए यहाँ पर हमने अ की ध्वनि के लिए भी लगाया और आ की मात्रा के लिए। तो क्या याद रखना है कि ए का यूज़ हम आ की मात्रा के लिए में करते हैं और अ की ध्वनि के लिए भी करते हैं। फिर है आपका म, तो म के लिए लिखेंगे हम एम। ब ल रा म।
अगला नाम, पहला अक्षर गु में ग के लिखते हैं हम जी, छोटा उ की मात्रा के लिए यू. फिर है ये वाला न, तो उसके लिखते हैं हम एन। फिर है व, और व के ऊपर है बिंदी, तो पहले व के लिखेंगे वी, अ की ध्वनि इसलिए ए, और जो ऊपर बिंदी लगी है उसके लिए लिखेंगे हम एन। फिर लिखा हुआ है त, तो त के लिए टी, गुणवंत। अगला नाम, पहला अक्षर फू, तो फू में फ के लिए एफ, छोटा उ की मात्रा है तो यू. फिर लिखा है ल, तो ल के लिए एल। फिर है व, तो व के लिए वी, अ की ध्वनि और इसलिए ए। फिर व के ऊपर लगी है बिंदी, तो जिसके लिए हम लिखेंगे एन। फिर है ती में त के लिए टी, त में है बड़ी ई की मात्रा मगर आखिरी में है इसलिए यहाँ पे हम आई ही लिखेंगे। फू ल वन ती। अगला नाम, पहला अक्षर सु में स के लिए एस, छोटा उ की मात्रा है इसलिए यू. फिर है जी में ज के लिए जे, बड़ी ई की मात्रा है तो डबल ई। फिर है ता, तो त के लिए टी, आ की मात्रा के लिए ए, सु जी ता। अगला नाम ऋषभ में री ऋषि का है तो उसके लिखते हैं हम आर आई। फिर है स, तो इस स के लिखते हैं हम एस एच, अ की ध्वनि इसलिए ए। फिर है भ, तो भ के लिए बी एच, री स भ। अगला नाम, पहला अक्षर प्री में प्र के लिए पी आर, बड़ी ई की मात्रा है तो लिखेंगे डबल ई। फिर है त, त के लिए टी, अ की ध्वनि के लिए ए, और अंत में है म, तो म के लिए एम, प्री त म। अगला नाम, पहला अक्षर है ज, तो ज के लिए इंग्लिश का अक्षर लिखते हैं जे, ज के साथ अ की ध्वनि इसलिए ए। फिर है य, तो य के लिए वाई। फिर है मा, तो म में म के लिए एम, आ की मात्रा के लिए ए।
फिर लिखा हुआ है ला, तो ल के लिए एल, आ के मात्रा के लिए ए, ज य मा ला। अगला नाम पहला अक्षर क्री, तो क के लिए के, यह है र ऋषि की मात्रा, तो उसके लिखते हैं हम आर आई, क्री। फिर है आधा स, तो इस स के लिए एस एच। फिर लिखा है ण, तो उसके लिए एन, कृष्ण। फिर है रा, मेरा के लिए आर, आ की मात्रा के लिए ए, और जो राव होता है उसको हम लिखते हैं आर ए रा, और व के लिए लिखते हैं यहाँ पे हम ओ, व के लिए क्या लिखते हैं ओ। तो राव को हम लिखते हैं इंग्लिश के अक्षरों से आर ए ओ राव। क्लियर है? कृष्ण राव। अगला नाम पहला अक्षर वी, तो व के लिए वी, छोटी ई के मात्रा के लिए आई, फिर आधा ध, तो ध के लिए डी एच, फिर है या, तो य के लिए वाई, आ की मात्रा के लिए ए, वी ध्या।
यदि आप फुल कोर्स देखना चाहते हैं तो यहाँ चैनल के नाम पर क्लिक करें, जिससे आप चैनल पर पहुँच जाएंगे। जहाँ प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको कोर्सेज की लिस्ट मिल जाएगी, जिस पर क्लिक करके आपको कोर्स के सारे वीडियो क्रम से मिल जाएंगे। इन वीडियो को क्रम से देखें और घर बैठे सीखें। यदि आप इसी प्रकार की वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, बनने वाली बेल बटन को क्लिक करें, ऑल पर क्लिक करें, जिससे आपको आने वाले नए वीडियो नोटिफिकेशन के साथ मिलते रहेंगे और आप सीखते रहेंगे। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो यहाँ क्लिक करके लाइक करें, इस बटन पर क्लिक करके दोस्तों के साथ शेयर करें। आप भी सीखें, सभी सीखें। Thank you for watching.